दोस्तों, एक अमेरिकन सिविल राइट्स एक्टिविस्ट थे Martin Luther King Jr. America में जो रेशियल इनजस्टिस होता आया था, रंग, कलर के नाम पर भेदभाव, उसको लेकर उन्होंने एक स्पीच दी थी अपनी I have a dream नाम की। इस स्पीच में वो आउटलाइन करते हैं और अपनी ऑडियंस को बोलते हैं कि ये कंट्री अकाउंटेबल है अपने फाउंडिंग प्रोमिसेस के लिए, जैसे फ्रीडम, जस्टिस और इक्वलिटी। अगस्त 1963 में वॉशिंगटन में उस वक्त ढाई लाख से ज़्यादा लोग जमा हुए थे। उस वक्त इन्होंने कहा था कि अब्राहम लिंकन को एक सेंचुरी से ज़्यादा हो गया एमेंसिपेशन प्रोक्लेमेशन इशू किए हुए। 1863 में इशू किया गया था उसको और अभी 1963 चल रहा है। इसको मुक्ति उद्घोषणा कहा गया था, जिसमें सारे स्लेव्स को फ्री कर दिया गया था कि जिन भी लोगों को गुलाम बना के रखा गया है, जो भी ब्लैक पीपल थे जिनको गुलाम बना के रखा गया था, वो अब सब स्वतंत्र होंगे। तो वो बोलते हैं कि इस बात को एक सेंचुरी हो गई, लेकिन टेक्निकली तो ब्लैक लोग, ब्लैक अमेरिकन फ्री हो गए स्लेवरी से, लेकिन आज भी इन लार्जर सेंस वो डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव की चेन से बंधे हुए हैं और उनके हाथों में सेग्रीगेशन की हथकड़ियां बंधी हुई। सेग्रीगेशन का मतलब होता है सेपरेट कर देना, किसी डिफरेंट रेस को खुद से सेपरेट कर देना। लेकिन मार्टिन लूथर किंग बोलते हैं कि अब नहीं, अब उस प्रॉमिस को पूरा करने का टाइम आ गया है। हमें भी अब फ्रीडम चाहिए, जस्टिस चाहिए। अब हमें और टाइम वेस्ट नहीं करना कि धीरे धीरे एक ग्रेजुअल सॉल्यूशन होगा रेसिज्म का। ऐसा नहीं है, क्योंकि ये कंट्री अब अपने बॉइलिंग पॉइंट पे पहुंच चुकी है अपने, कि किस तरीके से नीग्रोस के साथ में भेदभाव किया जाता है। और अब एक छोटा सा बवंडर उठने लगा है रिवॉल्यूशन का। और मैं प्रार्थना करता हूं उन लोगों से जो भी इस सिविल राइट मूवमेंट के फ्रंट में जो खड़े हैं, फ्रंट लाइन में जो खड़े हैं, वो कभी भी कोई नफरत या ऐसी बिटरनेस अपने एक्शंस में ना रखें। वो बहुत शांति से अपने हकों को मांगे। ये मूवमेंट हमारे जस्टिस के लिए है, ना कि हम कोई फिजिकल वायलेंस करने के लिए इस मूवमेंट को खड़ा कर रहे हैं। मैं अपने सभी सुनने वालों से कहना चाहता हूं कि ये एक नॉन वायलेंट रेसिस्टेंस होगा, बजाय कि हम अपने अपने वाइट अलाइज को अपने एनिमीज़ की तरह देखें। हमें वाइट लोगों को एनिमीज़ की तरह नहीं देखना है। और इस सच्चे जस्टिस को पाने के लिए सभी अमेरिकन रेसेस को एक साथ होना पड़ेगा, यूनाइट होना पड़ेगा और सच्चा रहना पड़ेगा वैल्यूज़ के लिए। मुझे पता है कि आप में से बहुत सारे सुनने वाले ऐसे हैं जो मुझे इस वक्त सुन रहे हैं, जिन्होंने बहुत ही लंबे और डिफ़िकल्ट स्ट्रगल्स को झेला है और इस मूवमेंट में जुड़ने की वजह से उनकी पिटाई भी की गई, उन्हें इंसल्ट भी किया गया और उन्हें जेलों में बंद करके भी रखा गया। फिर भी मैं आप सभी से एक प्रार्थना करूंगा कि आप लोग अपने घर चुपचाप चले जाइए, कोई भी वायलेंस नहीं चाहिए। कोई कहीं भी रहता हो, साउथ में या नॉर्थ में, सब लोग अपने घर चले जाइए और कॉन्फिडेंट रहिए कि हम लोग इस इक्वालिटी के लिए हम लोग फाइट करते रहेंगे। और मेरा एक सपना है, मेरा एक सपना है अमेरिका के लिए कि ये कंट्री अपनी ट्रू क्रीड के लिए जिएगी और सभी लोग यहाँ पर समझेंगे कि सारे मनुष्यों को बराबर बनाया गया है। और मुझे भरोसा है कि मेरे बाद मेरे बच्चे एक ऐसी सोसाइटी में जिएंगे जहां उन्हें स्किन के कलर के नाम पर जज नहीं किया जाएगा, बल्कि कैरेक्टर को देखकर जज किया जाएगा। और हमारे सभी बच्चे, चाहे वो ब्लैक हो या वाइट हो, एक दूसरे के हाथ में हाथ डाले जैसे भाई बहन हो, ऐसे रहेंगे। यहाँ पे Martin Luther King Jr. अपने लिसनर्स से अनुरोध करते हैं कि लोगों को अगर चेंजेस लाने ही हैं तो अपने होम टाउन्स में लाएं। हम सबको साथ में स्ट्रगल करना पड़ेगा इस चेंज को लाने के लिए, साथ में डिफिकल्टीज को झेलना पड़ेगा। तो हम सबको साथ में खड़ा होना पड़ेगा फ्रीडम के लिए, अगर हम अमेरिका को पूरी दुनिया में एक ग्रेट नेशन बनाना चाहते हैं तो। और ये फ्रीडम की गूंज mountain of Coralando, stone mountain of Georgiana, every hill, every mole hill of Mississippi, सारे अमेरिका में गूंज ये जानी चाहिए। सब जगह तक ये गूंज जानी चाहिए ताकि हर ब्लैक और वाइट, ज्यू और जेंटाइल, कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट, सब हाथ में हाथ डाल के गाना गा सके। Free at last, free at last, thank God almighty, we are free at last. और इसी के साथ ये स्पीच खत्म होती है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।